नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर जेटेट परीक्षा की तैयारी को लेकर के। तो बताते चले, यदि आप झारखंड में जेटेट परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं तो आपके लिए यह बहुत ही सुनहरा अवसर है। बहुत जल्द जेटेट का विज्ञापन आपको आ जाएगा और आप यहाँ से तैयारी कर सकते हैं। अब देखिए, जैसे ही विज्ञापन आता है तो बहुत से तरह के यहाँ पर जो है बाजारू किताबें आ जाती है। आप सभी क्या करते हैं, बाजारू किताब लेकर के पढ़ना शुरू कर देते हैं, ठीक है। लेकिन इस बाजारू किताब से आपको यहाँ पर एक दो प्रश्न भिड़ जाए तो काफ़ी होता है, लेकिन बहुत मेहनत करते हैं आप और उसका रिजल्ट आपका जीरो आता है। तो करना क्या है, देखिए आपको बता देते हैं। यदि आपको सामाजिक विज्ञान शिक्षक की आप तैयारी कर रहे हैं तो सामाजिक विज्ञान जो कि आपका इतिहास, भूगोल, नागरिक कह लीजिए और अर्थशास्त्र, यहाँ से साठ प्रश्न आपके पूछे जाएंगे। वो भी किसके स्तर के होंगे, तो जे सी आर टी जैक की जो किताब होती है उससे टेंथ स्तर के होंगे। तो आप या तो देखिए आपके पास किताब अवेलेबल है तो आप वहाँ से पढ़ लीजिए, या नहीं पढ़ पाते हैं तो यहाँ पर देखिए जे सी आर टी जैक का पूरा नोट्स कंप्लीट सिक्स टू टेन आपका बना हुआ है। यहाँ से यदि आप देखते हैं तो आपको साठ में से पैंतीस चालीस प्रश्न जो है आपको यहीं के हैंड रिटन नोट्स से ही आपको मिलेंगे, ठीक है। और देखिए इसके लिए यहाँ पर कॉस्ट भी आप लोगों के लिए बहुत ही कम रखा गया है। आप यहाँ पर देखिए, अगर पहले सौ कैंडिडेट का ऑफर रखा गया है, आप पाँच सौ रुपये में अभी सामाजिक विज्ञान के लिए शिक्षक के लिए जुड़ सकते हैं, ठीक है। लेकिन जब यह सीट फुल हो जाएगी तो आपको यहाँ पर लगने लगेंगे एक हज़ार। तो आप यदि चाहते हैं तो पहले आओ और पहले पाओ के तर्ज पर अभी यहाँ पर जो है आप पाँच सौ रुपये में अपना रजिस्ट्रेशन फुल टाइम करवा सकते हैं और यह लाइफ टाइम होगा, ठीक है। इसमें क्या मिलेंगे आपको, तो आपको सबसे पहले पीडीएफ मिलेगा, उसके बाद उसका वीडियो मिलेगा और उसके बाद आपको बात करने की सारी सुविधा मिलेगी। और यहाँ पर जो विभिन्न राज्यों में अब तक पात्रता परीक्षा हुई है उसका सारा जो है प्रश्न पत्र यहाँ पर आपको करवाया जाएगा, सॉल्व करवाया जाएगा। तो आप अगर यहाँ पर जुड़ते हैं तो आपको एक सौ एक प्रतिशत जो है आप यहाँ पर साठ से सत्तर परसेंट मार्क्स आपके अवश्य आएंगे जेटेट परीक्षा में। तो आप अगर साठ से सत्तर प्रतिशत मार्क्स लाना चाहते हैं तो जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम यहाँ पर देखते हैं आपके लिए सामाजिक विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न।
चलिए इस, इसमें इस वीडियो में हम लोग कवर अप कर लेते हैं क्लास एट का एक्सरसाइज थ्री इतिहास के जेसीईआरटी का संपूर्ण यहाँ पर जो है आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन साथ में साथ यहाँ पर ट्रिक सारा कुछ को कवर अप इसमें हम लोग कर लेंगे, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न आपका है, grand old man of India के नाम से किसको जाना जाता है, ठीक है। ये जेएसएससी का पूछा गया प्रश्न है। दादा भाई लेबर्टी, दादा भाई नौरोजी, दादा भाई लरोजी या कोई नहीं, ठीक है। तो grand old man of India के नाम से किसको जाना जाता है, तो आपको दादा भाई नौरोजी को जाना जाता है, ठीक है। देखिए इसमें सबसे जो आपका चीज़ है, इसमें तीन को चीज़ को आप पढ़ लीजिएगा, अस्थाई बंदोबस्त, रैयतवाड़ी बंदोबस्त और महलवाड़ी। इस, इस चैप्टर में यही मुख्य रूप से है। और ये अस्थाई, रैयतवाड़ी और महलवाड़ी, यहाँ से एक प्रश्न आपका कोई एग्जाम में जाइएगा तो आपको झारखंड का वो यहाँ पर आपको पूछा ही जा रहा है, ठीक है। तो इसको क्लियर कर लीजिएगा। और एक इसमें है तो आप यहाँ क्लास एट का जब हिस्ट्री सेक्शन खोलेंगे तो उसमें आपको पूरा डीपली दिया गया है। ऐसे हमने पूरे नोट्स को कवर कर लिया है, साथ में ट्रिक भी बता दिया है। आपको किताब खोलने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन आप जाके वहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है।
तो अस्थायी बंदोबस्त कब लागू किया गया है? सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी, सत्रह सौ चौरानवे ईस्वी, सत्रह सौ पचासी ईस्वी या सत्रह सौ नवासी ईस्वी, ठीक है। तो अस्थायी बंदोबस्त जो है यहाँ पर सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लागू किया गया था।
देखिए सामाजिक विज्ञान शिक्षक के लिए जो है ना आपका आइटम बम के रूप में यहाँ पर काम करेगा। कौन चीज़ काम करेगा पता है आपको? तो वही जेसीईआरटी का टेक्स्ट बुक। केवल यहाँ पर जो है ना आपको 200 से 400 प्रश्न बनेंगे, ज़्यादा प्रश्न नहीं बनेगा। और उस 200-400 में से आप देखिएगा ना तो यहाँ पर बहुत ही अच्छा आपको, आपको जो है कि 25, 30, 35 तक का प्रश्न आपका शिफ्ट में भिड़ जाता है। तो आप जेसीईआरटी को आइटम बम बनाइएगा, यानी यहाँ से जेसीईआरटी का नोट्स जैसे आपको वीडियो मिलता है ना तो मोबाइल नंबर देखिए दिया गया है nine six three one zero five four two two six पर अभी संपर्क कर लीजिएगा। और यहाँ पर सिक्स टू टेन तक का यदि आप पूरा नोट्स देख लेते हैं ना तो इससे बाहर तो आपको साठ में एको प्रश्न जेबे नहीं करेगा, बढ़िया से यदि देख लीजिएगा तो ठीक है। तो आप सभी देखिए सामाजिक विज्ञान में परचम लहराना चाहते हैं तो आप यहाँ से अभी कभी घर बैठे तैयारी कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये में। तो आप अभी जुड़ सकते हैं, नहीं तो फिर इसका फ़ी कितना हो जाएगा तो आपके लिए एक हज़ार रुपये हो जाएंगे। तो आप जितना जल्द वीडियो देखने के साथ अपना रजिस्ट्रेशन अवश्य करा लेंगे, जिससे कि आपको यहाँ पर सारा नोट्स पीडीएफ के साथ आपकी क्लासेज हो सके और सारा चीज़ देख करके आप अच्छे मार्क्स ला सके। चलिए देखते हैं और आगे का महत्वपूर्ण प्रश्न।
अस्थायी बंदोबस्त सबसे पहले कहाँ लागू किया? ये बहुत बार प्रश्न पूछा गया है कि अस्थायी बंदोबस्त सबसे पहले कहाँ लागू किया गया, बंगाल में, बिहार में, पंजाब में या महाराष्ट्र में, ठीक है। तो अस्थायी बंदोबस्त जो है वो सबसे पहले आपको बंगाल में लागू किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया? मैंने अस्थायी बंदोबस्त तो लागू हुआ, सबसे पहले कहाँ हो गया? बंगाल में हुआ, लेकिन ये जगह कौन कौन था जहाँ पर लागू हुआ था? तो अस्थायी बंदोबस्त जो है आपका वो बिहार में हुआ, बंगाल या उड़ीसा या सभी। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, यानी सभी हो जाएगा। यानी अस्थायी बंदोबस्त बिहार में भी लागू किया गया, बंगाल में भी लागू किया गया और उड़ीसा में भी लागू किया गया। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सभी हो जाएगा, ठीक है। अस्थायी बंदोबस्त किसके समय में शुरू हुआ? Lord Dalhousie, Lord Ripon, Lord Cornwallis या लॉर्ड क्लाइव? किसके समय में अस्थायी बंदोबस्त का शुरुआत हुआ? ठीक है, तो अस्थायी बंदोबस्त का जो शुरुआत हुआ था वो आपको लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में हुआ था। महालवाड़ी
देखिए आपका जेटेट जो है ना, यहाँ इतिहास का आपको बता दें क्लास सिक्स का जेसीईआरटी का पूरा कंप्लीट वीडियो बना दिया गया, क्लास सेवन का हिस्ट्री का भी पूरा कंप्लीट वीडियो बना दिया गया। अब देखिए यहाँ पर आपका एट क्लास का चल रहा है, तो ये आप इसके पहले नहीं देखे हैं तो आप इसका सारा नोट्स पीडीएफ और वीडियो यहाँ से लेना मत भूलिएगा। आप बहुत जल्द यहाँ से खरीद करके पढ़ लीजिएगा, उसके लिए आपको लग रहा है चार सौ निन्यानवे रुपये। तो अभी जुड़े और अभी तुरंत तैयारी में लग जाए। चलिए देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न।
महालवाड़ी व्यवस्था किसने तैयार किया? Lord Cornwallis, Lord Ripon, Holt Mackenzie या कोई नहीं, ठीक है। तो महलवाड़ी का जो यहाँ पर व्यवस्था किया था, तो महलवाड़ी में आपको यहाँ पर देखिए म से हो जाएगा मैकेंजी, म से क्या कीजिएगा मैकेंजी, यानी महलवाड़ी को यहाँ मैकेंजी यानी होल्ट मैकेंजी के द्वारा व्यवस्था ये शुरू किया गया था। महलवाड़ी व्यवस्था कब और कहाँ लागू किया है? महलवाड़ी व्यवस्था कहाँ पर लागू हुआ? तो देखिए महलवाड़ी व्यवस्था सबसे अधिक राबड़ी जो होता है वो कहाँ होता है? पंजाब में। तो वाड़ी आएगा ना तो याद रखिएगा पंजाब। तो महलवाड़ी व्यवस्था कब और कहाँ लागू किया गया? तो अठारह सौ बाईस ईस्वी में उत्तर प्रदेश पंजाब में लागू किया गया था।
अगला प्रश्न है, रैयतवाड़ी व्यवस्था कहाँ लागू किया गया? ठीक है, अस्थायी बंदोबस्त हो गया, रैयतवाड़ी बंदोबस्त हो गया, अब आएगा महलवाड़ी, तो महलवाड़ी खत्म हो गया, अब रैयतवाड़ी आ गया। ठीक है, तो रैयतवाड़ी व्यवस्था कहाँ लागू किया गया? मद्रास, पंजाब, बंगाल या कोई नहीं। तो रैयतवाड़ी व्यवस्था जो आपको लागू किया गया था वो कहाँ लागू किया गया था? तो मुंबई या मद्रास में लागू किया गया था। जेएसएससी का पूछा गया प्रश्न है, तो मुंबई मद्रास होगा। रैयतवाड़ी व्यवस्था को लागू करने का श्रेय किसको दिया जाता है? टॉम्स में था, टॉम्स मुनरो, टॉम्स रेडा या कोई नहीं। ठीक है, तो रैयतवाड़ी व्यवस्था को लागू करने का जो श्रेय दिया जाता है वो आपको टॉम्स मुनरो को दिया जाता है। किसको दिया जाता है? टॉम्स मुनरो को। चाय और चीन पर से कंपनी का एकाधिकार कब समाप्त किया गया? 1831 ईस्वी के चार्टर एक्ट के तहत, 1832 के चार्टर, 1833 के चार्टर या कोई नहीं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर अठारह सौ सत्रह सौ तिहत्तर के बाद कब हुआ था? तो 1833 ईस्वी का चार्टर एक्ट प्लान हुआ था और इसी चार्टर एक्ट प्लान के तहत जो है आपको यहाँ पर समाप्त कर दिया गया था चाय और चीनी पर से कंपनी का एकाधिकार को। भारत में पहला चाय बागान कब और कहाँ लगाया गया? भारत में पहला चाय बागान कब और कहाँ लगाया गया? 1833 ईस्वी असम में, 1834 ईस्वी असम में, 1835 ईस्वी असम में, 1836 ईस्वी असम में। ठीक है, तो भारत में चाह पहला चाय बागान जो है यहाँ पर आपको 1835 ईस्वी में असम में लगाया गया था। ठीक है, असम में ही हुआ था। कौन सी चाय कंपनी पहली चाय कंपनी थी, ये भी पूछा गया था। असम की खुली चाय, टाटा की खुली चाय, ताज़ा की खुली चाय या लिप्टन की खुली चाय। ठीक है, तो कौन सी चाय कंपनी पहली चाय कंपनी थी? तो असम की कंपनी पहली थी, असम की खुली चाय। ठीक है, अब देखिए नील कैसे क्षेत्रों में उपजाया जाता है? आर्द्र पतझड़, उष्णकटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय या कोई नहीं। ठीक है, तो नील जो है आपको उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में उगाया जाता है। सबसे पहला किसान विद्रोह क्या था, उसका नाम क्या था? चावल का विद्रोह हुआ था, कपड़ा का विद्रोह हुआ था, नील का विद्रोह हुआ था या कोई नहीं। तो सबसे पहला किसान विद्रोह जो था वो आपका कौन सा था? नील विद्रोह था। कौन था? नील विद्रोह था। नील विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ? बंगाल से, उड़ीसा से, तमिलनाडु से या कोई नहीं। तो नील विद्रोह का शुरुआत कहाँ से किया गया? तो नील विद्रोह का शुरुआत आपका बंगाल से किया गया। ठीक है, और यह कहाँ से किया गया ये भी पूछा गया है। तो देखिए बंगाल का यह भाग जो है, यह आंदोलन बंगाल में नदिया जिले के गोविंदपुर गांव से शुरू हुआ था। एकदम याद रखिएगा, ये नोट इसीलिए हमने दे दिया क्योंकि यहाँ जेएसएससी में पूरा पूछ दिया गया है कि नील आंदोलन जो हुआ था वो किस गांव से शुरू हुआ था। ठीक है, ये भी पूछा गया था। तो ये गोविंदपुर गांव से हुआ था और किस जिले से था? तो नदिया जिले। तो ये दोनों याद रखिएगा, सबसे पहले बंगाल में हुआ, बंगाल का कौन सा जिला? नदिया जिला, और कौन सा गांव? तो गोविंदपुर गांव। इसको याद रखिएगा, नील का आंदोलन का यह पूछा गया प्रश्न है। नील विद्रोह की शुरुआत कब हुई? अठारह सौ उनसठ ईस्वी, 1860 ईस्वी, अठारह सौ उनसठ से 60 ईस्वी या कोई नहीं। ठीक है, तो नील विद्रोह की शुरुआत कब हुई थी? अठारह सौ उनसठ साठ ईस्वी में हुई थी नील विद्रोह की शुरुआत। इसका राइट आंसर देखिए सी हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी ने नील बगान मालिकों के विरुद्ध कब और कहाँ आंदोलन का शुरुआत किया? महात्मा गांधी ने नील बगान मालिकों के विरुद्ध कब और कहाँ आंदोलन का शुरुआत किया? 1917 ईस्वी बिहार के छपरा, 1917 ईस्वी बिहार के चंपारण, 1917 ईस्वी बिहार के गया, कोई नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जो विद्रोह किया गया था महात्मा गांधी ने नील बगान मालिकों के विरुद्ध, वो 1917 ईस्वी बिहार के चंपारण से शुरू हुआ था। बिहार के चंपारण से महात्मा गांधी ने इसका शुरुआत किया था, ठीक है। नील दर्पण नामक नाटक की रचना किसने की? नील दर्पण नामक नाटक की रचना किसने की? तो ये प्रश्न जो है 1001 बार पूछा गया है। नील दर्पण जो कि नील आंदोलन पर पड़ा हुआ है, किसने की? दीनबंधु अली, दीनबंधु मित्र, दीनबंधु काली मित्र, किसने किया था, ठीक है। तो नील दर्पण नामक की जो रचना रचना की थी वो दीनबंधु मित्र ने किया था, याद कीजिएगा। ये 1001 बार प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, जो कि आपको क्लास एट का हिस्ट्री सेक्शन में मिल रहा है। तो जैसे
देखिए, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों को, जिससे कि सभी लोग यहाँ से लाभान्वित होकर के यहाँ पर जो, जो शिक्षक पात्रता परीक्षा 2024 को पास कर सके, ठीक है। तो आप देखिए अभी कभी यहाँ पर जुड़ जाइएगा, सिर्फ और सिर्फ अभी नामांकन में आपको लाइफ टाइम के लिए पाँच सौ रुपये लग रहे हैं, जिसमें आपको सारे नोट्स, पीडीएफ, वीडियो, साथ कम में क्लासेज पूरी आपको दी जाएगी और बात करने की पूरी सुविधा दी जा रही है। तो आप यहाँ से जुड़ करके जरूर एक बार जेसीईआरटी का पूरा कंप्लीट नोट्स देख लीजिएगा, नहीं तो ले जरूर लीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद।